Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में दक्षिण भारत का जो प्रागैतिहासिक काल है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो जो टॉपिक हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को आप ध्यान से देखें। तो देखिएगा, उत्तर भारत के समान ही दक्षिण भारत में भी जो मानव सभ्यता है इसका प्रारंभ पाषाण काल से हुआ था, ठीक है। सबसे पहले 13 मई अठारह ईस्वी में भारतीय सर्वेक्षण विभाग के विद्वान रॉबर्ट ब्रूस फुट ने मद्रास के पास स्थित पलवरम नामक स्थान से पूरे पाषाण काल के एक पाषाणोपकरण की खोज की थी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि भाई जो आ, सबसे पहले जो पूर्व पाषाण काल है उसका स्रोत हमें कहाँ से मिला है, उसके साक्ष्य हमें कहाँ से मिले हैं, तो वह है आपका पलवरम। उसके बाद D Terra Peterson, Krishna Swamy, S T Sankalia, Allchin आदि विद्वानों ने खोज की परंपरा जारी रखी, जिसके परिणामस्वरूप प्रागैतिहासिक मानव द्वारा प्रयुक्त उपकरणों तथा उसकी सभ्यता के विषय में जानकारी बढ़ी। आज से लगभग दो लाख वर्ष पूर्व मद्रास के समीपवर्ती क्षेत्रों में मानव सभ्यता का प्रारंभ हो चुका था। मद्रास से जो भी पाषाणोपकरण मिले हैं वे मुख्यतः हस्त कुठार, जिन्हें हैंड हैंडक्ष भी कहा गया है, तथा तराशने के उपकरण हैं। इन्हें मद्रास के समीप बदमदूरे तथा अतिरपक्कम से प्राप्त किया गया है। ये साधारण पत्थरों से कोर तथा फ्लेक प्रणाली द्वारा निर्मित किए गए हैं। इन्हें मद्रासी संस्कृति नाम दिया जाता है। इस संस्कृति के उपकरण सर्वाधिक मद्रास के समीपवर्ती क्षेत्र से प्राप्त हुए हैं, इसी कारण इसे मद्रासी संस्कृति भी कहा जाता है। सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में रॉबर्ट ब्रूसफुट ने मद्रास के पास पलवरम नामक स्थान से पहला हैंड एक्स प्राप्त किया था। उनके मित्र किंग ने अतिरपक्कम से पूर्व पाषाण काल के उपकरण खोज निकाले। इसके बाद डी टेरा तथा पीटरसन के नेतृत्व में नेतृत्व में एल कैम्ब्रिज अभियान दल ने इस क्षेत्र में अनुसंधान प्रारंभ किया। V D Krishna Swamy, R V Joshi तथा के डी बनर्जी जैसे विद्वानों ने भी इस क्षेत्र में अनुसंधान का कार्य किया है।
दक्षिणी भारत की कोर्तलियार नदी घाटी पूर्व पाषाणिक सामग्रियों के लिए महत्वपूर्ण है। इसकी घाटी में स्थित वदमदूरे नामक स्थान से निम्न पूर्व पाषाण काल के बहुत से उपकरण मिले हैं, जिनका निर्माण कार्टजाइट पत्थर से किया गया है। वदमदूरे के पास कोर्तलियार नदी की तीन वेदिकाएँ मिली हैं। इन्हीं से उपकरण एकत्र किए गए हैं। इन वेदिकाओं को तीन भागों में बांटा गया है। सबसे नीचे की जो वेदिका उसको बोल्डर काग्लोमिरेट कहा जाता है। इससे कई हथियार तथा औज़ार मिलते हैं। इन्हें भी दो श्रेणियों में रखा गया है। प्रथम श्रेणी में भारी तथा लंबे हैंडएक्स तथा कोर उपकरण हैं। इन पर सफ़ेद रंग की काई जमी हुई है। इन उपकरणों के निर्माण के लिए काफ़ी मोटे फलक निकाले गए हैं। हैंडएक्सों की मुट्ठियों के सिरे काफ़ी मोटे हैं। कोर उपकरणों के किनारे टेढ़े मेढ़े हैं तथा उन पर गहरी फ्लेकिंग के चिन्ह दिखाई देते हैं। हैंडएक्स फ्रांस के एबेवेलियन परंपरा के हैंडएक्सों के समान हैं। द्वितीय श्रेणी में भी हैंडएक्स तथा कोर उपकरण ही आते हैं, किंतु वे कलात्मक दृष्टि से अच्छे हैं। इन पर सुव्यवस्थित ढंग से फलकीकरण किया गया है। दूसरे वर्ग के उपकरण कलात्मक दृष्टि से विकलित तथा सुंदर हैं। चूँकि बीच की वेदिका लाल रंग के पाषाणों से निर्मित है, इस कारण इनके संपर्क से उपकरणों का रंग भी लाल हो गया है। इस कोटि के हैंडएक्स चौड़े तथा सुडौल हैं। इन पर सोपान पर फलकीकरण अधिक है तथा पुनर्गठन के भी प्रमाण मिलते हैं। इन्हें मध्य एशुलियन कोटि में रखा गया है। तीसरे वर्ग के उपकरणों का रंग न तो लाल है तथा न उनके ऊपर काई लगी हुई है। तकनीकी दृष्टि से यह अत्यंत विकसित हैं। अत्यंत पतले फलक निकालकर इनको सावधानी पूर्वक गढ़ा गया है। हैंडेक्स अंडाकार तथा नुकीले दोनों प्रकार के हैं। वदम दूरे से कुछ क्लीवर तथा कोर उपकरण भी प्राप्त हुए हैं। कोर्तलियार घाटी का दूसरा महत्वपूर्ण पाषाणिक स्थल अत्तिरमपक्कम है। यहाँ से भी बड़ी संख्या में हैंडेक्स, क्लीवर तथा फलक उपकरण प्राप्त हुए हैं, जो पूर्व पाषाण काल से संबंधित हैं। हैंडेक्स पतले, लंबे, चौड़े तथा फलक निकालकर तैयार किए गए हैं। यहाँ के हैंडेक्स एस्यूलियन प्रकार के हैं।
भारत के अन्य भागों से भी मद्रासी परंपरा के उपकरणों की खोज की गई है। नर्मदा घाटी, मध्य प्रदेश की सोन घाटी, महाराष्ट्र की गोदावरी तथा उसके सहायक प्रवरा घाटी, कर्नाटक की कृष्णा तुंगभद्रा घाटी, गुजरात की साबरमती तथा माही नदी घाटी, राजस्थान की चंबल घाटी, उत्तर प्रदेश की सिंगरौली बेसिन, बेलन घाटी आदि से उपकरण मिलते हैं। ये सभी पूर्व पाषाण काल की प्रारंभिक अवस्था के हैं। आंध्र प्रदेश में नागार्जुन कोंड, गिदलूर तथा रेनीगुंटा प्रमुख स्थल हैं, जहां से मध्य पाषाणिक उपकरण प्रकाश में लाए गए हैं। कर्नाटक के बेलारी जिले में स्थित संगनकल्लू नामक स्थान पर सुब्बा राव तथा संकालिया द्वारा क्रमशः 1946 तथा उन्नीस सौ उनहत्तर में खुदाइयां करवाई गई, जिसके परिणामस्वरूप अनेक उपकरण प्राप्त हुए। तमिलनाडु के तिरुनेलवेली जिले में स्थित टेरी पुरास्थलों से भी बहुसंख्यक लघु पाषाणोपकरण मिलते हैं। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु से भी नवपाषाण काल के कई पुरास्थल प्रकाश में आए हैं, जहां की खुदाइयों से इस काल के अनेक उपकरण, मृदभांड आदि प्राप्त किए गए हैं। कर्नाटक में स्थित प्रमुख पुरास्थल मास्की, ब्रह्मगिरी, उतनूर, फलवाई एवं सिंगनपल्ली हैं। पय्यपल्ली तमिलनाडु का प्रमुख पुरास्थल है। ये सभी कृष्णा तथा कावेरी नदियों की घाटियों में बसे हुए हैं। इन स्थानों से पोलिस्तार, प्रस्तर कुल्हाड़ियां, स्लेटी या काले रंग के मिट्टी के बर्तन तथा हड्डी के बने हुए कुछ उपकरण प्राप्त होते हैं। इस काल के निवासी कृषि तथा पशुपालन से पूर्णतया परिचित थे। मिट्टी तथा सरकंडे की सहायता से वे अपने निवास के लिए गोलाकार अथवा चौकोर घर बनाते थे। हाथ तथा चाक दोनों से वे बर्तन तैयार करते थे। कुछ बर्तनों पर चित्रकारी भी की जाती थी। खुदाई में घड़े, तस्तरी, कटोरे आदि मिले हैं। कुथली, रागी, चना, मूंग आदि अनाजों का उत्पादन किया जाता था। गाय, बैल, भेड़, बकरी, भैंस, सुअर उनके प्रमुख पालतू पशु थे। दक्षिणी भारत के नवपाषाण युगीन सभ्यता की तिथि ईसा पूर्व 2500 से 1000 के लगभग निर्धारित की जाती है। नवपाषाणकालीन संस्कृति अपनी पूर्वगामी संस्कृतियों की अपेक्षा अधिक विकसित थी। इस काल का मानव न केवल खाद्य पदार्थों का उपभोक्ता ही था, वरन वह उनका उत्पादक भी बना। वह कृषि कर्म से पूर्णतया परिचित हो चुका था। कृषि कर्म के साथ साथ पशुओं पशुओं को मनुष्य ने पालना भी प्रारंभ कर दिया, जैसे कि गाय है, बैल, कुत्ता, घोड़ा, भेड़, बकरी आदि जानवरों से उनका परिचय बढ़ गया था। इस काल के मनुष्यों का जवाब का।
जो जीवन है वो खानाबदोश अथवा घुमक्कड़ नहीं रहा। उसने एक निश्चित स्थान पर अपने घर बनाए तथा रहना प्रारंभ कर दिया था। कर्नाटक प्रांत के ब्रह्मगिरी तथा संगनकल्लू से प्राप्त नव पाषाण युगीन अवशेषों से पता चलता है कि वर्षों तक मनुष्य एक ही स्थान पर निवास करता था। इस काल के मनुष्य मिट्टी के बर्तन बनाते थे तथा अपने मृतकों को समाधियों में गाड़ते थे। अग्नि के प्रयोग से परिचित होने के कारण मनुष्य का जीवन अधिक सुरक्षित हो गया था। कुछ विद्वानों का अनुमान है कि इस युग के मनुष्य जानवरों की खालों को सील कर वस्त्र बनाना भी जानते थे। ईसा पूर्व एक हजार के बाद दक्षिण भारत के प्रागैतिहासिक से संबंधित बहुत कम अवशेष हमें प्राप्त होते हैं। एक हजार ईसा पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी के बीच हमें दक्षिण भारत में एक ऐसी संस्कृति का पता चलता है जिसके निर्माता अपने मृतकों को सम्मान पूर्वक समाधियों में गाड़ते थे तथा उनकी सुरक्षा के लिए बड़े-बड़े पत्थरों का प्रयोग करते थे। इसी कारण इसे वृहत पाषाणिक संस्कृति अर्थात मेगालिथिक कल्चर कहा जाता है। सर्वप्रथम उन्नीस ईस्वी में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के वी डी कृष्णा स्वामी के नेतृत्व में दक्षिण भारत की वृहत पाषाणिक समाधियों की खोज की गई, जिसके फलस्वरूप विद्वानों को इनके संबंध में विधिवत जानकारी प्राप्त हुई। उन्नीस ईस्वी में व्हीलर ने ब्रह्मगिरी, जो कर्नाटक में स्थित है, की खुदाई से इनके विषय में प्रमाणित विवरण प्रस्तुत कर दिया। वृहत पाषाणिक समाधियां आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल तथा तमिलनाडु के विभिन्न स्थानों से प्राप्त की गई हैं। इनमें ब्रह्मगिरी, मास्की, संगनकल्लू, पिकलीहाल, नागार्जुनकोंडा, चिंगलपुत, साणूर, कंतूर, पय्यमपक्की, कोकई आदि प्रमुख हैं। वृहत पाषाणिक संस्कृति के निर्माता काले तथा लाल रंग के बर्तनों का उपयोग करते थे। बर्तनों में थाली, कटोरे, घड़े, मटके आदि मिलते हैं। इनका भीतरी तथा गर्दन का भाग काले रंग और शेष भाग लाल रंग का मिलता है। समाधियों की खुदाई में लोहे के औजार, हथियार जैसे कि कुल्हाड़ी, फावड़ा, चाकू, छेनी, त्रिशूल, तलवार, कटार आदि प्रचुरता से मिलते हैं, जो इस बात का सूचक है कि इस संस्कृति के लोग लोहे के व्यापक रूप से प्रयोग, लोहे का है जो व्यापक रूप से प्रयोग करते थे। वे कृषि कर्म तथा पशुपालन करते थे। कृषि द्वारा जो धान, चना, रागी आदि फ़सलें पैदा की जाती थी। गाय, बैल, भैंस, भेड़, बकरी आदि उनके प्रमुख पालतू पशु थे। कृषि क्षेत्र में लोहा उपकरणों के प्रयोग के कारण पैदावार काफ़ी बढ़ गई थी, जिससे उनका भौतिक जीवन अधिक सुखी एवं सुविधापूर्ण हो गया था। तो देखिए, इस वीडियो में हमने दक्षिण भारत को जो प्राग।